अस्सलामुअलैकुम, seema ki cooking में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ सूप वाली Maggie, जो बच्चों को काफ़ी पसंद आती है। तो मैंने लिया है दस वाली दो Maggie, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। Maggie बनाने के लिए मैंने लिए हैं कुछ मसाले, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक छोटा साइज़ का प्याज, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक मीडियम साइज़ का टमाटर, तीन हरी मिर्चें। मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन मसालों को हम पीस लेंगे। देख सकते हैं मसाला मैंने पीस लिया है। अब लेंगे कुछ सूखे मसाले, आधा टीस्पून zeera powder, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून red chilli powder, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अब गैस ऑन कर लेंगे, एक बर्तन रख लेंगे, उसमें चार से पाँच बड़े चम्मच oil ऐड करेंगे। oil को गर्म होने देंगे, गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। अब मसाला इसमें ऐड करेंगे। मसालों को अच्छे से दो से तीन मिनट भून लेंगे, जब तक कि हमारा oil सेपरेट ना हो जाए। तो देख सकते हैं हमारा मसाला जो है भून भून रहा है। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों के साथ 10 से 15 सेकंड के लिए भून लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मसाला भुन चुका है, oil सेपरेट हो चुका है। अब इसमें हम Maggie मसाला ऐड करेंगे, जो Maggie मसाला Maggie के साथ आती है। तो दोनों सैशे मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। दो सेकंड के लिए भून लेंगे। इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होगी क्योंकि हम सूप वाली Maggie बना रहे हैं, जो कि बच्चों को पसंद आती है। अब हम बॉयल आने का वेट करेंगे। बॉयल आ चुका है। अब इसमें हम अपनी Maggie ऐड करेंगे। Maggie आप चाहें तो तोड़कर डाल सकते हैं या बिना तोड़े भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ Maggie ऐड करने लगी हूँ। हाई फ्लेम पे 10 मिनट Maggie को हम पका लेंगे। आप देख सकते हैं Maggie हमारी पक चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हरा धनिया ऐड कर देंगे। मैंने इसमें हरा धनिया ऐड कर दी हूँ। अब इसकी प्लेटिंग कर देंगे। अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें and subscribe to my channel. अस्सलामुअलैकुम।